हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में bigotedgamer में। तो मुझे ये बताना था कि डार्क मेंटल इक्विपमेंट आप कहाँ पे यूज़ कर सकते हो, और ये मेरे को 110 में मिला था। तो मेरे को ये बताना था जिसके पास ये मैक्स हो जाएगा तो वो उसको कहाँ पे यूज़ कर सकता है जिससे एकदम स्मूथली जाएगा मैच। तो आप इसको डार्क टर्मिनेटर या फिर गार्जियन टर्मिनेटर में यूज़ कर सकते हो, क्योंकि उन लोग एक्सरे से इम्यून है, उन लोग का एक्सरे पड़ेगा नहीं, और ये एस पी वन और एस पी टू से बचा सकता है इनविलेबिलिटी, है ना। और जब ये मैक्स हो जाएगा तब क्या बोलते हैं, पच्चीस परसेंट चांस है कि डैमेज और अपोनेंट के स्पेशल अटैक्स को इवेट करके ये फ्रीज़ कर दे, सामने वाले अपोनेंट को ये फ्रीज़ कर देगा इवेट करने के बाद, तो मारने का भी चांस मिल जाएगा। अगर जैसे जेड इवेट करती तो कई बार ऐसा होता है ना कि सामने वाला काउंटर अटैक करता है, तो सामने वाले को काउंटर अटैक करने भी नहीं मिलेगा। पच्चीस परसेंट चांस है कि फ्रीज़ भी हो जाएगा, और मतलब जब इवेट होगा तब समझ आना कि फ्रीज़ मिलने वाला है उसको। बल्कि पच्चीस परसेंट देखे देखा जाए तो कम है, क्योंकि रेयर को भी मैक्स करने में थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि 110 में ही ज़्यादा चांस है मिलने का। और जो एकदम लक्की लक्की रहते हैं उनको रेयर बीच बीच में मिलता है, बल्कि रेयर तीन ठोके तो तीन में से कोई भी मिल सकता है, ये ज़रूरी नहीं कि यही मिले। और मैं इसके ऊपर वीडियो इसलिए बना रहा था क्योंकि ये करेक्ट, ये जो इक्विपमेंट है ये मैक्स होने के बाद अच्छा है, बल्कि ये मैक्स होने से पहले अगर आप देखोगे तो मेरे को जैक्स का इक्विपमेंट ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि जैक्स का इक्विपमेंट शायद तक, आप मेरे को कमेंट करके बताना, शायद तक वो ज़ीरो फ्यूज़ में भी रिजरेक्शन देता है जैक्स को, खाली जैक्स को, और उसके हर स्पेशल अटैक्स अनब्लॉकेबल। अगर आप जैक्स में नहीं भी लगाते हो तो भी उसमें कुछ परसेंटेज चांस है कि स्पेशल अटैक्स वो रहेंगे, क्या बोलते हैं, अनब्लॉकेबल, है ना। तो वो इक्विपमेंट अच्छा है, अगर वो ज़ीरो फ्यूज़ में आप बोलोगे तो वो वाला अच्छा है, और मैक्स में ये अच्छा है। तो अब ये बात कर लेते हैं कि KLASSIC ERAMAC के साथ जो बुरा हुआ है, तो बॉस में कौन से इक्विपमेंट को अपन, कौन से करेक्टर को रख के अपन मतलब अच्छा खासा मैच को अपने हिस्से में कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से एक अच्छा करेक्टर, बहुत अच्छा करेक्टर मैं बताने वाला हूँ बॉस के लिए। स्मोक नहीं बोलूँगा, बा-, बाद में बताऊँगा रीज़न क्यों, क्योंकि इक्विपमेंट इंडस्ट्रिकेबल है तो स्मोक कोई काम का नहीं है। आप सोनिया ब्लेड को यूज़ कर सकते हो। शील्ड ब्रेक लगने के बा-, बाद शील्ड टूटता है तो डैमेज थोड़ा ज़्यादा लेता है एनिमी, और साथ ही साथ सोनिया ब्लेड का एस पी वन जो है, कौन सा सोनिया ब्लेड, ये गोल्ड वाली, क्या नाम है इसका, एक मिनट, क्लासिक सोनिया ब्लेड, वो जब शील्ड ब्रेक देती है और तीनों अपोनेंट्स को डैमेज लगता है उसके एस पी वन से, और साथ ही साथ शायद तक तीनों को शील्ड ब्रेक भी लग जाता है, तो उसका एस पी वन ज़ोरदार है, वो स्पीड भी मारती है। तो आप क्लासिक सोनिया ब्लेड के साथ क्लासिक टीम को, कोई भी क्लासिक टीम को ले जा सकते हो, या फिर हैवी वेपन जैक ब्रिक्स अगर आपका मैक्स है तो वो भी बहुत अच्छा रहेगा, उसका S P two shield break है तो उसके साथ भी आप देख लेना इस पैक ऑफ टीम्स जो अच्छी लगी मेरे हिसाब से। देखो मैं बोलूँ क्लासिक सोनिया ब्लेड और combat cup team, combat cup Sonya Blade और कॉम्बैट कप जॉनी केज। क्यों? क्योंकि कॉम्बैट कप किसी के मिलनी आसानी नहीं है और कई लोग के पास क्लासिक सोनिया मैक्स होगी तो उसको और ये दोनों को रख सक, वो दोनों को रख सकते हो। अगर सिंडेल आई तो वो दोनों स्टन इम्यून रहेंगे कॉम्बैट कप सोनिया के कारण, तो वो दोनों स्टन रजिस्टेड कर लेंगे और उसके जगह आप ए, मतलब उसके साथ या जैक ब्रिक्स रख सकते हो क्योंकि वो भी स्पैक ऑप्स है और सोनिया ब्लेड भी स्पैक ऑप्स है, तो वो आप रख सकते हो। उन लोग को ये इन लोग को ही पैसिव का साइनर्जी दे सकते हैं ना। रुको एक मिनट, इन लोग की साइनर्जी भी पढ़ लेते हैं ना, क्या लिखा है, कुछ एक्स्ट्रा है। All spec ops teams ignore enemy toughness, तो टफनेस इग्नोर करेंगे अगर ये लगाओगे तो स्पैक ऑप्स टीम्स। और इसका जैक्स का क्या है देख लेते हैं। वैसे जैक्स का मेन चीज़ लगाना इसलिए क्योंकि अगर आपके पास जैक्स का रेयर इक्विपमेंट आ गया तो इसको तो आप यूज़ करोगे ही। हाँ, तो ये प्लस थर्टी परसेंट वो देता है, टफनेस देता है टीममेट्स को, है ना। और इसका एस पी टू बवाल है, ये इसके पैसिव में भी लिखा है, है ना। और एक डार्क रेडन को भी रख सकते हो क्योंकि वो ब्लीड से हील करता है, तो मॉडिफायर में ब्लीड रहने ही वाले और आपको हर अटैक में ब्लीड लगेगा। तो मेरे हिसाब से डार्क रेडन सबसे अच्छा करेक्टर है यूज़ करने के लिए, क्योंकि डार्क रेडन हील करता है डॉट से। और देखना हर मतलब डॉट तो लगने ही है आपको, रेजिस्टेंस कितना भी अच्छा रख लो डॉट लगेगा ही आपको, है ना। और यही है मेन करेक्टर मेरे हिसाब से। ये चार सबसे पाँच सबसे बेस्ट करेक्टर है। आ, सबसे पहले नंबर में डार्क रेडन, दूसरा आप आ, आ, सोनिया ब्लेड, तीसरा ये जैक ब्रिक्स, और इसके साथ आप ये तीनों को मैं एक एक के लिए बता रहा हूँ, मतलब ये ये तीनों में से आप कोई भी एक करेक्टर रख सकते हो साथ कॉम्बैट कप टीम के, है ना। और डार्क मैजिक ऐसा कुछ आएगा तब आप हार रहे हो तो फिर वो क्लास के हिसाब से आप रख लेना, जैसे मार्शल आर्टिस्ट, जैसे स्पैक ऑप्स में डार्क मैजिक लगने का चांस है तो आप मार्शल आर्टिस्ट या फिर नाइदर लैम या फिर आउटवर्ल्ड कोई भी आप रख सकते हो अपने हिसाब से। फिर आपको तो उतना ज़्यादा पता है कि आपको कौन कौन से करेक्टर यूज़ करने हैं, वरना ये वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी। तो मेरे को डार्क मेंटल के लिए सबसे अच्छा क्या बोलते करेक्टर वही लगा, क्या बोलते टर्मिनेटर। अगर आपके पास टर्मिनेटर है और अगर आप यूट्यूबर हो तो डार्क मेंटल को टर्मिनेटर के साथ यूज़ करो, मैक्स डार्क मेंटल, आपको मज़ा आ जाएगा खेलने का, क्योंकि इनविजिबिलिटी एस पी थ्री का डैमेज ले लेती है और इनविजिबिलिटी हट जाती है। तो अगर अपोनेंट में इनविजिबिलिटी लगा रहेगा तो आप एस पी थ्री दे के उसको डैमेज दे सकते हो। एस पी टू और एस पी वन डैमेज नहीं लेगा अगर इनविजिबिलिटी लगा रहेगा, और साथ ही साथ इवेड भी वो एस पी वन और एस पी टू में ही करेगा डार्क मेंटल, है ना।
तो यही मेरे को मेन चीज़ बताना था कि TOWER को अपन ब्रेक कैसे कर सकते हैं विदाउट KLASSIC ERAMAC। बल्कि मेरा तो KLASSIC ERAMAC ही मैक्स है, तो मेरे को उसी को अभी यूज़ करना पड़ रहा है। सोनिया ब्लेड मेरी फ्यूज़ नहीं इतनी और एरन ब्लैक हो रहा है, बल्कि अभी थोड़ा टाइम है और मैं अभी सोल्स नहीं खर्च करने वाला उसके ऊपर, क्योंकि मेरे को TOWER के ऊपर करना है, है ना। तो मेरे को इक्विपमेंट में बताना था आप कौन सा यूज़ कर सकते हैं। आजकल क्या हो गया है कि कुछ दे नहीं रहे, तो मेरे हिसाब से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो परचेस कर रहे हैं। तो आप लोग अगर ये इक्विपमेंट को परचेस किए हो रेयर वाला, तो मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट करेक्टर डार्क फेट टर्मिनेटर या फिर गार्जियन टर्मिनेटर है। अगर आप, आप लोग का वो मैक्स या सिक्स या सेवन फ्यूज़ है तो, तो आप उसको यूज़ कर सकते हो, क्योंकि सिक्स एंड सेवन फ्यूज़ वाला भी डार्क फेट टर्मिनेटर बहुत अच्छा मारेगा और मरने के बाद फिर से वो ज़िंदा होगा अगर डेथ मार्क या ब्रूटैलिटी नहीं पड़ी तो। या फिर गार्जियन टर्मिनेटर यूज़ कर सकते हो, या फिर दोनों को यूज़ करके अगर जैसे इवेट नहीं किया या फिर इनएबिलिटी नहीं लगा है तो guardian terminator dark fate terminator की मदद करने आ जाएगा जब एस पी वन और एस पी टू देगा। तो मतलब डार्क फेट टर्मिनेटर कहीं भी तरीके से बचा रहेगा अगर डार्क मेंटल लगा दोगे और गार्जियन टर्मिनेटर के उसके साथ रख दोगे, क्योंकि कुछ चांसेस है जिसमें एस पी वन और एस पी टू में गार्जियन टर्मिनेटर आ जाता है अपने टीममेट्स को बचाने के लिए। तो ये वीडियो इतना ही। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो हमारे वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट में अपने सजेशन बता देना कि कुछ और अलग टाइप सा कंटेंट आपको देखना है तो वो आप बता देना, क्योंकि मेरे को आजकल इतना माइंड में आता नहीं कि मैं क्या बनाऊँ क्या नहीं। आ, जैसे ही मेरे को कुछ आता है आइडिया तो मैं बना देता हूँ। और इस वीडियो आप चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना, जिससे आपको हर वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। Thanks for watching guys.